हेलो फ्रेंड्स, मैं प्रीति यादव स्वागत करती हूं आप सभी का हमारी एक और नई वीडियो में। Pregnancy कंसीव करते ही कई कपल्स के दिमाग में ये सवाल आने लगता है कि pregnancy के दौरान relation मेंटेन करना सुरक्षित है या नहीं। कई कपल्स को लगता है कि pregnancy के दौरान relation मेंटेन करने से मिसकैरेज की संभावनाएं बढ़ जाती हैं या फिर ये होने वाले बच्चे के लिए नुकसानदायक हो सकता है। ऐसी बहुत सारी बातें हैं जो कि कपल्स के दिमाग में आना शुरू हो जाती हैं। तो आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि pregnancy की पहली तिमाही में आपको relation मेंटेन करना चाहिए या नहीं, और अगर करना चाहिए तो किन बातों का खास ख्याल रखना चाहिए। तो आप हमारी इस वीडियो को पूरा जरूर देखें। Pregnancy के बाद पेरेंटिंग से रिलेटेड और भी वीडियोस देखने के लिए आप हमारे दूसरे चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हैं। लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में और ऊपर I card में दिया गया है। देखिए, pregnancy का पहला महीना तो कब गुजर जाता है ये पता भी नहीं चलता, क्योंकि जब आपके पीरियड मिस होते हैं तभी आपको पता चलता है कि आप प्रेग्नेंट हैं। लेकिन क्या आपको pregnancy के दूसरे और तीसरे महीने में संबंध बनाना चाहिए या नहीं बनाना चाहिए, इसके बारे में हम हम बात कर लेते हैं। देखिए, pregnancy के दौरान महिला के शरीर में बहुत सारे बदलाव होते रहते हैं, जिसकी वजह से महिला पहले से ही बहुत परेशान होती है। ऐसे में कई बार महिलाओं का relation बनाने का बिल्कुल भी मन नहीं करता। वहीं कुछ महिलाओं के अंदर relation बनाने की इच्छा बहुत ज्यादा होने लगती है, लेकिन ये सोचकर कि कहीं इसकी वजह से उनके होने वाले बच्चे को या फिर उनकी pregnancy को फर्क ना पड़े, relation बनाने से परहेज करती है। जबकि सच ये है कि अगर आपकी pregnancy में कोई भी कॉम्प्लिकेशन नहीं है, यानी कि प्रेग्नेंट महिला बिल्कुल स्वस्थ है और महिला pregnancy के दौरान relation बनाना चाहती है, तो सावधानी के साथ pregnancy के दौरान relation बनाया जा सकता है। लेकिन कोई भी relation बनाने से पहले एक बार अपने डॉक्टर से राय जरूर ले लें, क्योंकि वो आपको ज़्यादा अच्छे तरीके से जानते हैं। चलिए अब हम बात करते हैं कि क्या pregnancy के दौरान relation बनाने से आपके होने वाले बच्चे पर असर पड़ता है। तो मैं आपको बता दूं कि बेबी एमनियोटिक फ्लूइड के अंदर सेफ होता है। ऐसे में अगर कपल सावधानी के साथ relation बनाते हैं तो गर्भ में पल रहे शिशु को किसी भी तरह का नुकसान नहीं होता। लेकिन अगर आप किसी भी डॉक्टर से बात करेंगे तो वो आपको यही बोलेंगे कि आपको pregnancy की पहली तिमाही में relation नहीं बनाना चाहिए। चलिए अब समझते हैं कि डॉक्टर ऐसा क्यों कहते हैं। इसका सबसे पहला कारण होता है कि pregnancy की पहली तिमाही बहुत ही नाजुक होती है, क्योंकि अभी आपके शिशु का सिर्फ इम्प्लांटेशन हुआ होता है और बच्चे का विकास होना शुरू ही होता है। ऐसे में अगर कपल्स कोई गलती कर देते हैं तो pregnancy को मिसकैरेज में बदलने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता।
वैसे तो बेबी माँ के गर्भ में बिल्कुल सुरक्षित होता है, लेकिन कई बार pregnancy के Shuruati Teen Mahine में relation बनाने की वजह से ब्लीडिंग होना शुरू हो जाती है। ऐसे में अगर ब्लीडिंग बहुत ज़्यादा हो तो मिसकैरेज होने के खतरे बढ़ जाते हैं। इसके अलावा pregnancy के शुरुआती समय में प्रेग्नेंट महिला की बॉडी के अंदर बहुत सारे हार्मोनल चेंजेस होते हैं, जिसकी वजह से महिलाओं को पहले से ही शरीर में बहुत ज़्यादा परेशानी हो रही होती है। ऐसे में यदि अगर कोई महिला pregnancy के दौरान relation बनाती है तो इसके कारण उनकी दिक्कतें और भी बढ़ सकती हैं। वहीं अगर आप relation बनाते हैं तो आप किसी भी प्रकार का प्रोटेक्शन नहीं लेते हैं, तो इसके कारण महिला को और होने वाले बच्चों को दोनों को ही इन्फेक्शन का खतरा बढ़ जाता है। और pregnancy के दौरान वैसे ही महिला की जो इम्यूनिटी होती है वो बहुत कमज़ोर हो जाती है, जिसकी वजह से इन्फेक्शन बहुत तेज़ी से फैलता है। तो ऐसे में अगर आप relation बनाना भी चाहते हैं तो भी आपको प्रोटेक्शन का खास ख्याल रखना होगा। अब अगर आप मेरी राय माने तो pregnancy के Shuruati Teen Mahine में relation बनाने को अवॉइड करें, चाहे महिला की कितनी भी इच्छा हो रही हो। अगर आप अपनी pregnancy को बिल्कुल सही सलामत और मिसकैरेज से बचाना चाहती हैं तो ऐसे में आपको शुरुआत के तीन महीने में relation बनाने की इच्छा को कंट्रोल करना चाहिए, क्योंकि इसकी वजह से ना सिर्फ आपका मिसकैरेज हो सकता है, साथ ही साथ आपकी pregnancy की शुरुआती जर्नी ही डिफिकल्ट होना शुरू हो जाती है। और ऐसे में अगर आपकी pregnancy एक हाई रिस्क pregnancy है, यानी कि आपको पहले से pregnancy कंसीव नहीं हो रही थी और आपको मेडिकल सुविधाओं की मदद से pregnancy कंसीव कराई गई है, या फिर आपकी मिसकैरेज की हिस्ट्री रही है, तो ऐसे में तो आपको pregnancy के दौरान ही relation नहीं बनाना चाहिए। पर अगर आपकी pregnancy एक हाई रिस्क pregnancy नहीं है, यानी कि अगर आपके डॉक्टर बोलते हैं कि आपकी pregnancy बिल्कुल नॉर्मल है, तो ऐसे में आप चाहें तो relation बना सकती हैं। लेकिन pregnancy के Shuruati Teen Mahine और आखिरी तीन महीने में relation बनाने को बिल्कुल अवॉइड करें। अगर आपको relation बनाना ही है तो pregnancy की दूसरी तिमाही यानी कि चौथा, पांचवा और छठवें महीने के दौरान pregnancy में आप relation बना सकती हैं। उम्मीद है कि अब आपको समझ आ गया होगा pregnancy की पहली तिमाही में आपको relation बनाना चाहिए या फिर नहीं बनाना चाहिए। अब अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक जरूर करें, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें और हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें, ताकि आपको हमारी आने वाली सभी वीडियोस की जानकारी मिलती रहे। अगर आपके पास कोई भी सवाल है तो comment बॉक्स में ज़रूर लिखें, हम आपके सभी सवालों के जवाब देने की पूरी कोशिश करेंगे। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए खुश रहिए, स्वस्थ रहिए।